नमस्कार दोस्तों, ज्योतिष, हस्तरेखा एवं वास्तु विशेषज्ञ आचार्य पंडित गिरीश बारोलिया के चैनल में आपका स्वागत है। कृपया हमें अपना स्नेह व सहयोग प्रदान करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें। साथ ही अपने आत्मीयजनों के साथ इसे अधिक से अधिक शेयर करें। आपका जीवन मंगलमय हो। लाइक करें, शेयर करें। आचार्य पंडित गिरीश बारोलिया, ज्योतिष, हस्तरेखा एवं वास्तु चैनल।
राधे राधे, जय श्री कृष्णा, नमस्कार, मैं आचार्य पंडित गिरीश बारोलिया। मित्रों, बीज मंत्रों की इस कड़ी में आज हम आपके लिए बताएंगे कि बीज मंत्रों के कितने प्रकार होते हैं। अभी तक हम लगातार क्लीम बीज मंत्र के बारे में जानकारी दे रहे थे, लेकिन कई लोगों की जिज्ञासाएं होती हैं कि कई मंत्रों में क्लीम के अलावा और भी बीज मंत्र लगे रहते हैं, उनका क्या तात्पर्य है। मित्रों, हमारे ऋषि मुनियों ने जितने भी मंत्र बनाए हैं, ये मंत्र जो है वो देवी देवताओं के आधार पर बनाए हैं, उस आधार पर उनकी फोटोएं बनाई हैं, यानी उनका एक हमारे सामने उनका स्वरूप रखा है कि इस मंत्र के जाप करने से आपको किस चीज़ की प्राप्ति हो सकती है। तो उसी प्रकार से बीज मंत्र, उन मंत्रों में यदि आपको और ज़्यादा चाहिए तो फिर एक बीज मंत्र उसमें लगा दिया जाता है। बीज देखने में बहुत छोटा होता है, जैसे एक पौधा होता है उसका जो बीज है वो बहुत छोटा होता है, लेकिन जब हम उसको लगाते हैं तो वो एक विशाल वृक्ष के रूप में परिवर्तित हो जाता है। मनुष्य हो, प्राणी में हो, हर चीज़ जो है वो पहले बीज के रूप में ही होती है और फिर इसके बाद में विकसित होते हुए फिर वो कोई मानव बन जाता है, कोई महामानव बन जाता है, कोई देवता बनता है। तो इसी प्रकार से जो बीज मंत्र होते हैं वो कब काम करते हैं और किन को इनकी आवश्यकता पड़ती है। ओम जो बीज मंत्र है वो सबसे सर्वश्रेष्ठ बीज मंत्र माना जाता है। अब आपके मन में ये जिज्ञासा आती है कि जब ओम सर्वश्रेष्ठ बीज मंत्र है तो फिर अन्य बीज मंत्रों की हमें क्या आवश्यकता पड़ती है। मित्रों, हर बीज मंत्र में, हर मंत्र में जितने भी हमारे मंत्र हैं उनमें सब में ओम अवश्य शुरू में लगा रहता है प्रणव के रूप में। तो ओम का उच्चारण जब हम करते हैं और बगैर किसी बीज मंत्र के जब हम ओम के माध्यम से जाप करते हैं तो उसको इस प्रकार से समझें कि जिसके लिए अध्यात्म उन्नति चाहिए, जो व्यक्ति अध्यात्म में कुछ करना चाहता, आगे बढ़ना चाहता, निष्काम भावना से जो सेवा करता है, उसके लिए किसी बीज मंत्र की आवश्यकता नहीं पड़ती। जैसे कि आपके घर में बच्चा हुआ, माता पिता बच्चे का लालन पोषण करते, लेकिन उसके प्रति किसी प्रकार का कोई भाव नहीं रखते कि ये बड़े होकर के हमें पालेगा, पोसेगा, बड़ा बुढ़ापे का सहारा बनेगा। इस प्रकार के उनकी मन में भावना नहीं रहती। जो भी उनका कर्तव्य होता है वो कर्तव्य वो करते हुए चले जाते हैं। आप फ्लाइट में बैठे हैं, पायलट जो है वो आपको ले जाता है एक गंतव्य तक, वो अपना काम कर रहा है, लेकिन यदि वो ये सोच के चले कि इनसे मुझे ये प्रॉफिट होगा तो मैं ले जाऊंगा, तो वो बात गलत हो जाती। इसी प्रकार से माता पिता अपने बच्चे का जो संरक्षण करते हैं तो उसके पीछे उनका कोई भाव ऐसा नहीं होता है कि यह हमारे, हम इसको ये करेंगे तो इसका रिटर्न में हमें ये चीज़ मिलेगी। तो इसी प्रकार से जब हम ओम मंत्र का जाप करते हैं, ओम लगा करके, तो उस समय हमारे मन में किसी प्रकार की कोई भावना नहीं रहती कि हमें ईश्वर से क्या चाहिए। बस हम अपनी एक आध्यात्मिक उन्नति चाहते हैं, ईश्वर के समीप जाना चाहते हैं, उसके निकट जाना चाहते हैं, उसके स्वरूप को जानना चाहते हैं, वो हमारी एक जिज्ञासा रहती है। लेकिन आम व्यक्ति जो है वो जब इस कलयुग में आता है तो उसके अंदर काम, क्रोध, लोभ, मोह, कई प्रकार की लिप्साएं होती हैं। कोई संतान के पीछे पागल है, कोई विद्या चाहता है, कोई धन चाहता है, कोई ऐश्वर्य चाहता है, कोई बहुत बड़ा बंगला चाहता है, कोई अच्छी नौकरी चाहता है, कोई अच्छी सुंदर पत्नी चाहता है, कोई अच्छा सुंदर पति चाहता है। तो इस प्रकार की जो कई कामनाएं व्यक्ति करता है, तो उन कामनाओं की पूर्ति के लिए इन मंत्रों में बीज मंत्र लगा दिया जाता है। तो उन बीज मंत्रों के माध्यम से फिर हम इन सारी चीज़ों की बड़ी आसानी से हम इन्हें प्राप्त कर सकते हैं। अब आपके मन में ये विचार आएगा कि जब हर व्यक्ति प्राप्त कर सकता है तो फिर कोई भी प्राप्त कर लेगा। ऐसा नहीं होता मित्रों। आपके पास में कार है, लेकिन आप यदि कार सही तरीके से चलाना नहीं जानते तो आप जो है कार का एक्सीडेंट कर सकते हैं। उसके द्वारा आप बहुत लंबी दूरी तय कर सकते हैं, हवाई जहाज़ से बहुत लंबी दूरी तय कर सकते हैं। लेकिन यदि आप उसे चलाना नहीं जानते और आ, आप यदि ड्राइविंग सीट पर बैठ जाएंगे तो फिर आप अनर्थ कर सकते हैं। अग्नि का बहुत सारा उपयोग व्यक्ति करता है, लेकिन यदि अग्नि को हम संतुलित नहीं कर सके, यदि अग्नि को हम बस में नहीं कर सके तो वो विस्फोट कर सकती है, बहुत सारी चीज़ों को जला करके राख कर सकती है। इसी प्रकार से जल है, जल का जब तक आप सही तरीके से संचय करेंगे तो वो आपके लिए लाभ देगा, लेकिन जब बारिश में आप यदि उसको सही तरीके से एकत्रित करने के लिए आपने कोई योजना नहीं बनाई है, कहीं बांध इत्यादि नहीं बनाए है, तो वो फिर वो जो है विनाश प्रकृति का करती है।
तो इसी प्रकार से बीज मंत्र होते हैं। इन बीज मंत्रों को यदि आप बगैर सोचे समझे, बगैर किसी गुरु के सानिध्य में, बगैर किसी के सलाह मशवरा के और आप यदि इनको करते हैं तो फिर यह आपके लिए फ़ायदे की जगह बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकते हैं। इसलिए कभी भी जब आप इन बीज मंत्रों का उपयोग करते हैं तो आपको किसी अच्छे गुरु के सानिध्य में, उसकी निरीक्षण में आपको इन मंत्रों का आपको जाप करना चाहिए। आपको किस चीज़ की आवश्यकता है, क्या आप चाहते हैं और किस प्रकार से वो सिद्धि आपको प्राप्त हो सकती है, वह गुरु के अलावा इन सब चीज़ों के बारे में कोई नहीं बन, कोई नहीं बता सकता। तो पहले हम आपको बताते हैं कि बीज मंत्र के प्रकार कितने होते हैं, किस, कितने प्रकार के बीज मंत्र होते हैं। ओम, जो कि हमने बताया कि ये ब्रह्मांड का सबसे बड़ा बीज मंत्र होता है। इसके पश्चात होता है क्रीम, श्रीम, ह्रोम, ह्रीम, एम, गंग, फ्रोम, दंग, भ्रम, धूम, ह्लीम, त्रीम, छ्रोम, धम, हंग, रांग, यंग, छंग, तंग। ये इतने प्रकार के बीज मंत्र होते हैं। अब जितने भी देवी देवता हैं उनके मंत्रों में यदि इन बीज मंत्रों को लगा दिया जाए तो इन बीज मंत्रों को आप किसी भी देवी देवता के लिए नहीं लगा सकते। उनके सबके अपने एक अलग अलग बीज मंत्र होते हैं। तो कुछ देवताओं के बारे में हम बताएंगे कि उनके मंत्रों में आप कौन सा बीज मंत्र लगा करके और आप क्या प्राप्त कर सकते हैं, आप क्या प्राप्त करना चाहते हैं, तो उस आधार पर आप इन बीज मंत्रों को लगा सकते हैं और उनका आप बड़े जल्दी लाभ ले सकते हैं। क्योंकि जब व्यक्ति बीज मंत्र लगा करके किसी भी देवी देवता का जब जाप करता है तो मंत्र का मतलब होता है वो शक्ति जो है उसको हम खींचते हैं अपने तरफ। तो जब आप उस शक्ति को खींच रहे हैं तो उसे बरबस होकर के आपके पास आना पड़ता है। अब यदि आप भगवान गणेश जो कि प्रथम पूज्य माने जाते हैं उनकी आपको आराधना करना है तो सबसे पहले ये जानें कि भगवान गणेश देते क्या हैं। वो सुख बुद्धि के प्रदाता हैं, ज्ञान के प्रदाता हैं, जो कि ज्ञान देते हैं, बुद्धि देते हैं। तो यदि आपको बुद्धि चाहिए, ज्ञान चाहिए, तो फिर आपको भगवान गणेश की शरण में जा कर के और उनके मंत्र में गंग, यह जो बीज मंत्र है वह लगा करके यदि आप उनका जाप करते हैं तो फिर आपके लिए निश्चित रूप से बुद्धि की प्राप्ति होगी। यदि आपके अंदर अकाल मृत्यु का भय रहता है, आप हमेशा रोगी बने रहते हैं, आपको हमेशा किसी न किसी प्रकार का अज्ञात भय बना रहता है, तो फिर आपको भगवान शिव की जो है आराधना करना चाहिए। और भगवान शिव भोलेनाथ हैं, वो बड़े जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं। तो उनका जो मंत्र है उसमें आपको जो बीज मंत्र लगाना चाहिए वो लगाना चाहिए ह्रोम। ये बीज मंत्र लगा करके यदि आप उनका जाप करते हैं तो फिर आपके लिए भगवान शिव की कृपा बड़े जल्दी प्राप्त होगी। यदि आप ऐश्वर्य चाहते हैं, मान सम्मान चाहते हैं, आप चाहते हैं कि लोग आपके प्रति आकर्षित हों, लोगों में आपका रुतबा हो, ऐश्वर्य हो आपके पास में, धन दौलत हो, तो फिर आपको भगवान विष्णु का मंत्र का जाप करना चाहिए, जिसमें आपको लगाना चाहिए दंग, मतलब दा ऊपर बिंदी, दंग, ये वाला आपको बीज मंत्र लगाना चाहिए। यदि आप राम, भगवान राम से प्रेरित हैं तो भगवान राम ने अपने जीवन में क्या किया? मर्यादा, मतलब वो एक मर्यादा के अंदर रहे हैं, माता पिता की सेवा करना, माता पिता की आज्ञा का पालन करना, और वो जीवन में अपने एक लक्ष्मण रेखा के अंदर उन्होंने अपने जीवन को जिया है। तो आप भी यदि इस प्रकार की चीज़ें चाहते हैं तो फिर आप यदि भगवान राम की शरण में जाना चाहते हो तो आपको रिंग बीज मंत्र लगा के रा में बड़ी की मंत्र ऊपर बिंदु बिंदी, तो इस मंत्र का आपको इस बीज मंत्र को लगा करके आपको उनके मंत्र का जाप करना चाहिए। यदि आप शत्रुओं से परेशान हैं, आप कोर्ट कचहरी से परेशान हैं, आपको ऐसा लगता है कि कोई व्यक्ति आपको कहीं मारपीट ना दे, आप व्यापार में आपकी उन्नति नहीं हो रही है, तो इस प्रकार के यदि परिस्थितियाँ आपके जीवन में बन रही हैं तो फिर आपको भगवान जो हनुमान जी की शरण में जाना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि हनुमान जी जो हैं वो कलयुग के साक्षात देवता हैं। माता सीता ने उन्हें वरदान दिया था अमृत्व का। ऐसे जो पांच लोग हैं जो अमर हैं, उनमें एक भगवान हनुमान जी का भी है कि वो अमर हैं। तो यदि इस कलयुग में यदि आप उनका जाप करते हैं, उनकी शरण में जाते हैं, तो आपकी हर समस्या का समाधान बड़े जल्दी हो जाता है। तो उनके उसमें जो मंत्र में आपको हंग, हा ऊपर बिंदी, हंग का आपको जो है बीज मंत्र लगा करके आपको उनका जाप करना चाहिए। भगवान कृष्ण, भगवान कृष्ण क्या देते हैं आपके लिए? <coughs> भगवान कृष्ण आपको हर परिस्थितियों से निकालते हैं, आपको ऐशो आराम भी देते हैं, आपको प्रेम भी देते हैं। आप किसी से प्रेम व्यवहार करना चाहते हैं तो उसमें भी आपकी सहायता करते हैं। तो हर प्रकार की समस्त कठिनाइयों से भगवान कृष्ण आपको जो है समस्याओं से आपको दूर करते हैं। तो उनको यदि आपका, उनका यदि आपको जाप करना है तो उनके मंत्र में यदि आप क्लीं, क्लीं भी बोलते हैं, क्लीं का छोटा ला में बड़ी मंत्र ऊपर बिंदी, क्लीं, इस शब्द का को यदि बीज मंत्र को लगा करके ओम श्री ओम क्लीम कृष्णाय नमः, इस प्रकार से यदि आप जाप करते हैं तो फिर आपके लिए कई प्रकार के लाभ प्राप्त होंगे।
माँ दुर्गा, माँ दुर्गा क्या है? शत्रुओं का नाश करती हैं। उनका स्वरूप ही बताया गया है राक्षसों को मारते हुए। तो माँ दुर्गा की यदि आप आराधना करते हैं, कोई आप शत्रुओं से परेशान हैं, तो फिर आपको दुम, दा ऊपर बिंदु और नीचे बड़ी की मात्रा, दुम, इस शब्द का बीज मंत्र का आपको उनके मंत्र में लगा करके आपको जाप करने से आपको बहुत ज़्यादा सफलता प्राप्त होगी। माँ काली, काली का आपने देखा होगा जो है गले में जो है मुंडों की माला लटकाए हुए हैं, रौद्र रूप। आपको यदि इस प्रकार का चाहिए कि आपका रौद्र रूप रहे, लोग आपसे भयभीत रहें, आप जहाँ पर बॉस के रूप में हैं वहाँ पर आपके लोग सुने, आपसे डरें, तो इस प्रकार के लिए जो है आपको क्रीं शब्द का आपको जो है बीज मंत्र लगा करके फिर आपको उनका जाप करना चाहिए। यदि आप वैभव चाहते हैं, माँ लक्ष्मी की कृपा चाहते हैं, तो आपको श्रींग, श्री ऊपर बिंदी श्रींग, उसका बीज मंत्र लगा करके आपको माँ लक्ष्मी की आराधना करना चाहिए। यदि आप परीक्षा में अव्वल आना चाहते हैं, पढ़ाई में आपका मन नहीं लगता, आप विद्या चाहते हैं कि माँ सरस्वती की कृपा आपके ऊपर रहे, तो फिर आपको माँ सरस्वती के मंदिर मंत्र में एंग, ए एड़ी का ऊपर ए ऊपर बिंदी एंग, इस मंत्र का आपको जाप करना चाहिए, तो निश्चित रूप से आपके लिए विद्या की प्राप्ति होगी। ब्रह्मदेव का जो बीज मंत्र है वो ओम खंग कंग, ये तीन बीज मंत्र इसमें के वाचक हैं। ये तीन बीज मंत्र इनके मंत्र में लगा करके यदि आप जाप करते हैं तो ब्रह्मदेव की कृपा आपको प्राप्त होती है। तो मित्रों, आज हमने आपको बताया कि बीज मंत्रों के कितने प्रकार होते। अब आपको जिस भी समस्या से आप परेशान, आप लक्ष्मी चाहते हैं, आप धन चाहते हैं, तो माँ लक्ष्मी की आराधना करें। आप जो है शादी नहीं हो रही है या आप परेशान हैं तो आप भगवान कृष्ण की शरण में जा सकते हैं, माँ दुर्गा की शरण में जा सकते हैं। कोई शत्रु आपको परेशान कर रहा है, कोर्ट कचहरी के उसमें चक्कर में आपको नौकरी चाहिए या कोई परेशानी, आप हनुमान जी के उसमें जा सकते हैं। विद्या बुद्धि चाहिए आपको तो आप गणेश जी की शरण में जा सकते हैं। भय से मुक्ति पाने के लिए आप भगवान शिव की शरण में जा सकते हैं। तो इन मंत्रों के माध्यम से आपको चयन करना चाहिए कि आपको किस चीज़ की आवश्यकता है। जिस चीज़ की आवश्यकता है उस के माध्यम से यदि आप इन बीज मंत्रों का किसी गुरु के सानिध्य में आकर के फिर यदि आप जाप करेंगे तो निश्चित रूप से आपकी जो आराधना है, आपकी साधना है, वो सफल होगी और आप कई सिद्धियों को आप प्राप्त कर सकेंगे। तो आशा है मित्रों, यह जानकारी आपके लिए बेहद प्रिय लगी होगी और हमने जो श्रृंखला चलाई क्लीम बीज मंत्र की, आपको यह श्रृंखला बहुत अच्छी लगी होगी और आशा है कि इस जानकारी के माध्यम से बहुत सारे लोग, जिस प्रकार से हमने गायत्री के बहुत सारे वीडियो डाले और हमें बड़ी प्रसन्नता होती है कि बहुत सारे लोगों के नित्य हमारे पास में फ़ोन कॉल्स आते हैं और वो हमसे इसके बारे में जानकारी लेते हैं और कई लोग जिनके अंदर भय था वो आज गायत्री मंत्र जप रहे हैं और उनको लाभ की भी प्राप्ति हो रही है।
तो इसी प्रकार से हम चाहते हैं कि इन बीज मंत्रों के माध्यम से आप भी इनका उचित लाभ ले सकें। यही हमारी एक कामना रहती है कि हमारे वीडियो के माध्यम से यदि किन्हीं लोगों का कुछ भला होता है, किन्हीं के लिए यदि कोई चीज़ प्राप्त होती है तो निश्चित रूप से हमें ज़्यादा प्रसन्नता होगी। तो मित्रों, यदि आप लोगों को किसी प्रकार का कोई भी अनुभव होता है, किसी प्रकार का कोई आपके लिए लाभ होता है, तो आप कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखा करें या व्हाट्सएप में हमें ज़रूर भेजा करें। और गायत्री मंत्र के बारे में जैसे हमने आपको बताया कि आप कभी भी किसी भी समय आप हमसे फ़ोन लगा करके पूछ सकते हैं। किसी समय का ये मतलब नहीं कि रात्रि के बारह बजे आप फ़ोन लगा दें, नहीं, हमारे जो कार्यालय का समय होता है प्रातः साढ़े नौ से शाम के साढ़े छः बजे के मध्य में आप हमसे फ़ोन करके उसके बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इसी प्रकार से बीज मंत्रों के बारे में यदि आप जानकारी चाहते हैं तो फिर आप हमसे फ़ोन के माध्यम से आप हमसे जानकारी ले सकते हैं। इसके लिए किसी प्रकार का कोई भी शुल्क आपको देना नहीं पड़ेगा। तो आशा है मित्रों आप लोग खुश होंगे, आप लोग खुश रहें, मस्त रहें। माँ गायत्री की असीम कृपा इसी प्रकार आप लोगों के ऊपर बनी रहे। यदि आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे सब्सक्राइब जरूर कर लें और इसी प्रकार अपना स्नेह व प्यार बनाए रखें। हमें आज्ञा दें। नमस्कार, ओम शांति।